हाय मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? वंदे मातरम। आप लोगों का फिर से ITi Nagar में हम स्वागत करते हैं। और जैसे कि हमने हमने पिछले lecture में देखा था फंडामेंटल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हमारी ITI exam के लिए इम्पोर्टेंट हैं। फ़िलहाल हम MCQ क्वेश्चन इसलिए लेकर चल रहे हैं क्योंकि आपके exam है जो ITI के वो नज़दीक है, तो ज़्यादा समय नहीं है, केवल एक महीना है, तो एक महीने में मुश्किल से हो पाएगा पूरा कोर्स अगर हम डिटेल में पढ़ाए थ्योरी को, तो इसलिए वो बहुत ही मुश्किल पूरा नहीं हो पाएगा। इसलिए हम सोच रहे हैं कि जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो फ़िलहाल बच्चों को करा दें और आने वाले सत्र से हम ऑनलाइन थ्योरी क्लास स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, तो फ़िलहाल आप इनको बस अच्छे से पढ़ो। मैं गारंटी लेता हूँ अगर तुमने ये अच्छे से क्वेश्चन कर लिया ना तो तुम्हें नहीं रोक सकता कोई फेल होने, पास होने से। ठीक है, और अच्छे नंबर मिलेंगे आपको इसी से। बस ध्यान से पढ़ो, यही क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है दोस्तों, चलो स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा electrical cables and soldering. Electrical cables and soldering, इसके आधार पर हम क्वेश्चंस लेकर आए हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, प्रत्येक तार अथवा केबल खालिस्तान होता है। देखिए, जो प्रत्येक तार है, तार और केबल, जो तार या केबल है ना वो तो चालक है, लेकिन हम बोलते हैं प्रत्येक चालक, प्रत्येक चालक, भाई चालक तो हमारा जैसी बस बार भी है, कोई लोहे की वस्तु ले लो वो भी चालक है, एल्यूमिनियम की वस्तु ले लो वो भी चालक है, कोई सोने का आभूषण ले लो वो भी चालक है, लेकिन हम प्रत्येक चालक को तार या केबल तो नहीं बोल सकते ना, तार या Cables नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ तार और Cables को हम चालक बिल्कुल बोलेंगे। तो प्रत्येक तार अथवा केबल क्या है हमारा चालक। ठीक है, एक ठोस तत्व या विरोधी विद्युत रोधी चालक का तनन सामर्थ्य स्क्रीन के साथ या इस, बिना स्क्रीन के कहलाता है। देखो ये याद रखना है कि कोई हमारे पास में चालक है, अगर इसके ऊपर Insulation चढ़ा हुआ है तो ये तो हो गया हमारा केबल। ठीक है, यदि कोई तार है, चालक है, तो उसके ऊपर Insulation नहीं चढ़ा हुआ है, वो सिंपल ऐसे ही है, बस नग्न अवस्था में है, तो उसे बेयर वायर भी बोलते हैं, या नंगा चालक बोलते हैं, या नंगा तार तार बोलते हैं। तो उसे हम क्या बोलते हैं? तार। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? तार। चालक का साइज नापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? सबको पता है जी, स्टैंडर्ड वायर गेज का प्रयोग होता है। रबर का प्रयोग अति उच्च वोल्टेज वाले केबलों में नहीं किया जाता क्योंकि, क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि सुनो, इसमें अधिक मात्रा में गंधक उपस्थित होता है। नहीं जी, इसका कोई कारण नहीं है। यह उच्च ताप सहन में असमर्थ है। ए या बी दोनों। देखो ए तो हमारा है नहीं, लेकिन बी है, क्योंकि ये जो पीवीसी होता है, रबर होता है, वो अगर उसे अधिक हम ताप देंगे ना तो वो सहन नहीं कर पाएगा, उसको झेल नहीं पाएगा, वो ख़राब हो जाएगा या टूट जाएगा, भंगुर टाइप हो जाएगा वो, ठीक है। पांचवा नंबर देखो, तारों के जोड़ की किस्म किस पर निर्भर करती है? तार या केबल की मोटाई पर, बिल्कुल जी। प्रयोजन पर, मतलब प्रयोजन क्या होता है कि हम हमारा वो कैसा प्रयोजन है, किस टाइप का हमारा तार है वो, और लंबाई पर, लंबाई पर तो करता नहीं है, प्रयोजन और तार की मोटाई पर करता है, यानी ए और बी दोनों हो जाएगा, ठीक है, ओके जी। अति उच्च वोल्टेज केबल प्राय किस धातु के बने होते हैं? जो हाई टेंशन के केबल होते हैं ना, एक्स्ट्रा हाई टेंशन के, वो किसके बने होते हैं? नाइक्रोम तो जी आपने देखा होगा, प्रेस में देखा होगा, है सोल्डर में नाइक्रोम का यूज़ हुए, तो यानी वो तो बहुत ही मतलब मामूली सी वोल्टेज के लिए यूज होता है। पीतल का तो आपने कहीं देखा ही नहीं होगा। सीसा लेड इसका भी नहीं होता जी, सीसा तो वहाँ पे यूज होता है, ए, एक कवर आवरण चढ़ाया जाता है शीशे का ताकि केबल को नमी से सुरक्षा दे सके, ठीक है जी। और बचा हमारा तांबा, तांबे का यूज होता है अति उच्च वोल्टेज Cables में, ठीक है। अगर यहाँ पे एल्यूमिनियम आ जाता तो एल्यूमिनियम को हम लगाते हैं, ठीक है जी। चलो सात बटा बीस, नहीं यहाँ पे आया सात नंबर। निम्न में से किस कार्य के लिए जी आई तार का उपयोग किया जाता है? जी आई तार पता क्या होता है? गैल्वेनाइज्ड आयरन वायर। गैल्वेनाइज्ड यानी जो होता तो ये आयरन का तार है, यानी लोहे का तार होता है, लेकिन इस पे गैल्वेनाइज्ड की एक परत चढ़ा दी जाती है, जिसे हम फिर जी आई तार के नाम से बोलते हैं, गैल्वेनाइज्ड आयरन के नाम से जाना जाता है। वो कहाँ पे यूज होता है? टेलीफोन लाइनों में, बिल्कुल जी। अर्थिंग लाइन में, अर्थिंग लाइन में भी हो जाता है, स्टे तार में, स्टे तार में भी हो जाता है। अर्थिंग तार में वैसे हम कॉपर का यूज करते हैं, लेकिन कुछ जगह अर्थिंग लाइन में हो जाते हैं। यहाँ पे घरेलू वायरिंग में तो जी बिल्कुल नहीं होता, घरेलू वायरिंग में तो कॉपर का यूज होता है। तो यहाँ पे ये इसने गलत दिया है, मिसप्रिंट हुआ है, यहाँ पे हम कर लेंगे ये सभी, तो इसका आंसर हो जाएगा ये सभी। सात बटा बीस केबल का अर्थ है, सात बटा बीस केबल का अर्थ ये है, मतलब इसमें सात तो तार है और बीस स्टैंडर्ड वायर गेज इसकी माप है कि ये बीस स्टैंडर्ड वायर गेज का है, तो बीस स्टैंडर्ड वायर गेज के सात तार हैं, ठीक है। पीवीसी केबल के ऊपर थर्मोप्लास्टिक कंपाउंड का आवरण चढ़ाकर तैयार किया जाता है। कौन से केबल को तैयार किया जाता है? ट्रोपोडायोर केबल को। ट्रोपोडायोर केबल को पीवीसी केबल के ऊपर थर्मोप्लास्टिक कंपाउंड का आवरण चढ़ाकर तैयार किया जाता है। किसी केबल की धारा वहन क्षमता उसके चालक की या के पर निर्भर करती है। जो उसकी केबल है उसकी धारा वहन मतलब कितनी करंट को झेल सकता है वो किस पर आधारित होता है? चालक की लंबाई पर, केबल की लंबाई पर, चौड़ाई पर, प्रति परस्थ छेदीय क्षेत्रफल पर, इनमें से कोई नहीं। जो उसका परस्थ क्षेत्रीय क्षेत्रफल होता है ना, उस पर निर्भर करता है, ठीक है। ग्यारह नंबर, जब उपकरण में डबल इंसुलेशन जो कि पीवीसी या इंसुलेटेड बॉडी है तो उसमें किस प्रकार की आउटलेट सामग्री उपयुक्त होती है? कि मतलब जो डबल इंसुलेशन चढ़ा हुआ होता है पीवीसी या इंसुलेटेड बॉडी, तो उसे हम बोलते हैं थ्री पिन प्लग, ठीक है। क्या बोलते हैं? Three pin plug. उच्च वोल्टेज ग्रेड केबल की अधिकतम सहनीय वोल्टेज कितनी होती है? उच्च वोल्टेज, देखो मैं तुम्हें एक बात बता देता हूँ कि जो हमारा लो वोल्टेज होता है वो हमारा होता है ढाई सौ वोल्ट, फिर आता है हमारा हाई वोल्टेज, मीडियम वोल्टेज, वो होता है हमारा छः सौ पचास वोल्ट, फिर आता है हमारा हाई वोल्टेज, वो होता है हमारा बाईस हज़ार वोल्ट, फिर होता है हमारा एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज, वो होता है बाईस हज़ार या बाईस के वी से अधिक, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पूछा इसने? उच्च वोल्टेज ग्रेड यानी एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज ना, हाई वोल्टेज बस, तो क्या हुआ? बाईस हज़ार वोल्ट। मध्यम वोल्टेज ग्रेड केबल की अधिकतम सहनीय वोल्टेज होती है मध्यम, अभी क्या बोला मैंने, मध्यम का क्या है? छः सौ पचास, तो क्या है जी? छः सौ पचास वोल्ट। रिले कॉन्टैक्टर्स आदि में संयोजन बिंदु यानी जो उनके कॉन्टैक्ट पॉइंट होते हैं जहाँ पे हम तार को जोड़ते हैं, बनाने के लिए खालिस्तान का प्रयोग किया जाता है चांदी का जी।
जहां निम्न धारा परिपथों के लिए निर्धारित दूरी के भीतर जोड़ों को सरकाना है वहां अत्यंत उपयुक्त जोड़ है। समझो, जहां निम्न धारा यानी धारा तो बह रही है हमारी कम, लेकिन परिपथों के लिए निर्धारित दूरी, जो कोई निर्धारित दूरी दे दी हमको, तो निर्धारित दूरी के भीतर जोड़ों को सरकाना है, तो वहाँ पे कौन सा उपयुक्त जोड़ होता है, एरियल जोड़। देखो इसमें तो अधिकतर चीज़ें याद करने की है, लेकिन जो समझाने की चीज़ें हैं मैं वो समझा रहा हूँ आपको, ठीक है। लेकिन इस चैप्टर में अधिकतर चीज़ें याद करने की होती है, जैसे वोल्टेज ग्रेड आ गया, कॉन्टैक्ट पॉइंट हो गया, ये सब भी चीज़ें याद करने की है। एरियल जोड़ किस लिए यूज होता है, ठीक है। सोलह नंबर, भूमिगत लाइन खालिस्तान के लिए सुरक्षित होती है, केवल मनुष्य के लिए। चलो जी, हाँ जी मनुष्य के लिए, केवल पशु, ये नहीं कि पहले देखा जी मनुष्य के लिए, हाँ जी बस लगा दिया। सारे ऑप्शन पढ़ो इसमें कि ऑप्शन में और क्या दिया है। केवल पशुओं के लिए, पशुओं के लिए भी सुरक्षित है, केवल पक्षियों के लिए, इसके लिए भी, सभी जीवों, सभी जीवों के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा सभी जीवों के लिए सुरक्षित है। भूमिगत प्रकार के केबल में जालीदार कवच लगाने का उद्देश्य है। जालीदार कवच लगाने का उद्देश्य होता है हमारा यांत्रिक आघात से सुरक्षा करना, आर्मिंग बोलते हैं जिसे, क्या बोलते हैं, आर्मिंग। देखो मैं तुम्हें बता देता हूँ, ये हमारा अंडर ग्राउंड केबल है, ठीक है। ये होती है हमारी Core, ये क्या हमारी, ये हमारी Core, ठीक है। फिर इसके ऊपर चढ़ा होता है इंसुलेशन, ठीक है जी। क्या चढ़ा हुआ है इसके ऊपर, इंसुलेशन। इंसुलेशन के ऊपर हम चढ़ाते हैं Metallic Sheath, जिस जो बनी होती है पीबी यानी लेड या एल्यूमिनियम की, जिसे बोलते हैं हम Metallic Sheath, ठीक है। फिर Metallic Sheath के ऊपर हम चढ़ाते हैं एक और परत, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं Bedding. बताऊंगा इनका उद्देश्य क्या होता है। Bedding बनाया जाता है जूट या हुसैन का, ठीक है। फिर इसके ऊपर चढ़ाया जाता है एक और परत, उसे हम बोलते हैं Armouring, Armouring. ये बनाया जाता है स्टील का। फिर एक और परत चढ़ाते हैं, ये परत होती है लास्ट, ठीक है, ये होती है Serving, ठीक है, ये पीवीसी की चढ़ा देते हैं। अब देखो ये तो हो गया Core हमारी, ठीक है, क्या होगी Core, जिसमें धारा प्रवाह होगी। अब इसके ऊपर चढ़ाया हमने इंसुलेशन, इंसुलेशन चढ़ा दिया। अब इस इंसुलेशन को, तार को नमी से बचाने के लिए, जो Core है इसमें, इसको नमी से बचाने के लिए हम इसके ऊपर एक लेड या एल्यूमिनियम की परत चढ़ाते हैं, जिसे हम Metallic Sheath बोलते हैं। किस, किसके लिए? नमी से बचाने के लिए। भाई अंदर धरती में नमी भी तो है ना, तो उससे बचाने के लिए हम लेड या एल्यूमिनियम की सीट चढ़ाते हैं, जिसे बोलते हैं Metallic Sheath. फिर इसके ऊपर Bedding करते हैं हम जूट या हुसैन का। जूट आपने देखो क्या हुआ है जूट, हाँ एक वो रस्सा सा हुआ है ना, हाँ वो है। तो फिर उसके ऊपर चढ़ाते हैं आर्मिंग स्टील। अब देखो ये जो पीबी है ये भी मेटल, मेटल है, ठीक है। अब Armouring हमने चढ़ाया स्टील, स्टील क्यों चढ़ाया? यांत्रिक चोटों से के आघात से बचने के लिए। अब ये स्टील हो गया और यहाँ पे भी मेटल हो गया। हमें पता है कि जब कोई दो मेटल आपस में मिल जाते हैं तो वे आपस का कटाव करते हैं। जब कटाव करेंगे तो ये एक दिन ऐसा आएगा ख़त्म हो जाएगा दोनों आपस में कटते कटते, ठीक है। तो हम इसके बीच में Bedding कर देते हैं जूट या हुसैन का, ताकि इन दोनों के बीच में कटाव ना हो, ठीक है। स्टील इसका Metallic Sheath का उपयोग क्या है हमारा? नमी से बचाने के लिए। आर्मिंग सीट का हमारा क्या है? यांत्रिक चोटों से आघात करने के लिए। और दोन-, दोनों इन मेटल का कटाव रोकने के लिए हम जूट या हुसैन Bedding कर देते हैं। फिर लास्ट में Serving कर देते हैं पीवीसी का। Serving क्या करता है कि जो वातावरणीय दा वो होता है ना प्रभाव वातावरण के, उससे इसे सुरक्षित पहुंचाता है, ठीक है। ये हमारा ये हो गया अंडरग्राउंड केबल। अब अट्ठारह नंबर देखते हैं। अट्ठारह नंबर क्या कहते हैं? भूमिगत केबल का कौन सा भाग धात्विक परत को यांत्रिक चोटों से बचाव करता है? अभी अभी क्या बताया मैंने, ये किसके लिए यूज करते हैं हम? यांत्रिक चोटों से। तो आर्मिंग का करते हैं हम यांत्रिक चोटों से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, दिख रहा है? अच्छा दिख नहीं रहा, अब दिख रहा है। केबल टर्मिनेशन में किसी केबल के सिरे को खालिस्तान जोड़ा, खालिस्तान द्वारा जोड़ा जाता है। टर्मिनेशन है कोई केबल का टर्मिनेशन हम किससे जोड़ सकते हैं? ट्रांसफर से भी जोड़ सकते हैं, ट्रांसफार्मर से, ओवरहेड लाइन से भी जोड़ सकते हैं, टीपीआईसी से भी जोड़ सकते हैं, इनमें से किसी से भी जो हम जोड़ सकते हैं। टीपीआईसी पता क्या होता है? ट्रिपल पोल आयरन क्लैड। ये आप देखोगे जहाँ पे थ्री फेस आया रहता है ना, वहाँ के लिए यूज होता है ट्रिपल पोल। ये तो होते हैं, मतलब तीन पोल होते हैं इसमें, थ्री फेस के लिए आयरन क्लैड, ठीक है, आयरन क्लैड हो गया उसका बॉक्स। भूमिगत केबल का Armouring कवच बना होता है, भूमिगत केबल का आर्मिंग कवच बना होता है। अभी अभी क्या बताया मैंने, आर्मिंग कवच किसका बना होता है, स्टील का, गैल्वेनाइज स्टील तार से, ठीक है। किसी उद्योगशाला में, मैंने बताया था ना इसमें याद करने की चीज़ है बस। किसी उद्योगशाला को मुख्यतः तीन फेज लोड तथा सीमित प्रकाश लोड के लिए प्रयुक्त केबल खालिस्तान प्रकार का होना चाहिए। जो उद्योगशाला में थ्री फेज लोड के लिए हम प्रयोग करते हैं ना, वो करते हैं हम साढ़े तीन Core का। साढ़े तीन Core तुम समझोगे अब क्या होता है साढ़े तीन। जैसे कि ये कोई केबल है, इसमें साढ़े तीन Core का मतलब क्या है कि इसमें हो तो रही जी हमारे चार Core यूज, Core यूज, लेकिन जो चौथा हुआ है ना, ये हुआ है न्यूट्रल के लिए। किसके लिए होता है ये? न्यूट्रल के लिए यूज होता है। अब ये एक फेस के लिए तो ये हो गया, एक फेस के लिए ये हो गया, एक फेस के लिए ये हो गया। अब ये तो सामान्य मोटाई के हुए हैं तीनों Core, लेकिन जो चौथी Core होती है ना, ये इनके आधी होती है, इसलिए ये एक दो तीन तो साढ़े तीन, साढ़े तीन हो गया। तो इसे हम क्या बोलते हैं, उद्योगशाला में यूज करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। इसको हम ये भी बोल देते हैं P I L C D T A. इसका देखो क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म ITI में अधिकतर फुल फॉर्म भी पूछता है। पी से क्या हो गया हमारा पेपर, आई से इंसुलेटेड, एल से लेड, सी से कवर, डी से डबल, टी से टैपिंग, ए से Armouring, ठीक है। P I L C D T A का क्या हो गया, paper insulated lead cover double tapping armouring, ठीक है। <clears throat> याद रखना इसको। बेल्टेड केबल और एसएल केबल में मुख्य अंतर यह है कि एसएल देखो, बेल्टेड केबल और एसएल केबल में बेल्टेड, बेल्टेड केबल है, जैसे हमारा ये बेल्टेड केबल है, इसमें मान लिया तीन Core है, तो इसमें प्रत्येक के चारों ओर है ना, प्रत्येक के चारों ओर पीबी की यानी आपको Metallic Sheath मिलेगी, ठीक है। और जो हुआ ये हमारा क्या था, बेल्टेड केबल। अब आ करते हैं हम एसएल केबल की, इसमें Core है तो इसमें इन चारों, इन तीनों के ऊपर बस Insulation चढ़ा होगा, ये नहीं चढ़े होगे, नहीं Metallic Sheath नहीं चढ़ने होने की, इन तीनों के ऊपर, इन तीनों के ऊपर Metallic Sheath चढ़ेगी। ये इसका मुख्य अंतर है, ठीक है, ये इसका मुख्य अंतर है। प्रत्येक कोरों पर संयुक्त रूप से धात्विक कवच नहीं होता एसएल केबल में, ठीक है। हाई टेंशन और हेड चालक को कतार में खड़े बिजली के खंभों पर सीधा रखने के लिए किस प्रकार का अचालक उपयोग में लाया जाता है?
हाई टेंशन और रेड लाइन है, उनके खंबे कतार में खड़े हुए हैं, उन पे जो स्थिर रखने के लिए तारों को उन पे लाया जाता है पिन टाइप इंसुलेटर को। छियासठ किलो वोल्ट भूमिगत लाइन में प्रयोग किए जाने वाला केबल, देखो अब यहाँ पे ऑप्शन में दिया है L T, H T, S T, E H T. क्या होता है L T? Low tension, low tension ये होता है एक केवी के लिए। S T, H T low tension, H T high tension, ये होता है हमारा एक से ग्यारह केवी के लिए। एस टी सुपर टेंशन होता है ग्यारह से तैंतीस केवी के लिए। और जी extra high tension E H T होता है हमारा तैंतीस से छियासठ केवी के लिए। और यहाँ पे क्या पूछा है इसने, छियासठ किलो वोल्ट के लिए, तो E H T cable use होएगा। P I L C S T A यानी paper insulated lead cover single tapping armouring cable में चालक तार पर सर्वप्रथम चढ़ाया जाने वाला अचालक आवरण होता है वार्निश युक्त कागज। कागज चढ़ाया जाता है इंसुलेटेड करने के लिए, लेकिन उसे वार्निश कर देते हैं उस कागज पर, ठीक है। ऑयल फील्ड एवं गैस प्रेशर केबल खालिस्तान तक की क्षमता में बनाए जाते हैं। ये बनाए जाते हैं, ये ऑयल फील्ड होते हैं ना जो, इसमें जो जोड़ लगता है ना केबल का, तो उसमें ऑयल भर देते हैं, फिर उस पर बिटुमन भर के उसे बंद कर देते हैं। तो ये एक्स्ट्रा हाई टेंशन के लिए बनाया जाता है छियासठ के वी से एक सौ बत्तीस के वी के लिए, ठीक है। एच एस ओ केबल की कटाक्ष आकृति होती है त्रिभुजाकार, याद रखनी चीज़ है सब इसमें। निम्न में से किस केबल का उपयोग तैंतीस के वी तक किया जाता है? निम्न में से किस केबल का उपयोग तैंतीस के वी तक किया जाता है? डबल टैप का, डबल टैप का, और सिंगल का इससे अधिक यानी छियासठ के वी पर। P I L C D T A cable की चौथी Core प्रयुक्त की जाती है न्यूट्रल के लिए, अभी बताया था ना इसमें, ये किसके लिए है? न्यूट्रल के लिए, चौथी चौथी Core, ठीक है। चित्र में प्रदर्शित केबल कौन सा है? कौन सा है ये? S L cable, S L cable. मैं सही बता रहा ना, जब वो पढ़ाऊंगा ना मैं थ्योरी, थ्योरी को ऐसे पढ़ा दूंगा, हम पढ़, मैं पढ़ाता पढ़ाता नहीं, मैं तो बस ये तुम्हें दिखाऊंगा कि केबल कैसे कैसे होते हैं, रियल में दिखाऊंगा, ठीक है। भूमिगत केबल में भूमि की नमी के प्रवेश को रोकने के लिए केबल में खालिस्तान की परत चढ़ाई जाती है। नमी को रोकने के लिए सीसा या एल्यूमिनियम की, जिसे बोलते हैं Metallic Sheath. तो बच्चों आज हम इतना ही करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारी वीडियो लंबी हो जाती है, फिर अपलोड करने में दिक्कत होती है। तो इसका आगे का जो बचा हुआ भाग है, पार्ट है, उसे हम lecture, lecture नंबर 2.2 में देखेंगे। ठीक है, किसमें देखेंगे? Lecture नंबर 2.2 में। ठीक है, इसके बाद आपको मिल जाएगा lecture, lecture नंबर 2.2। तो इसलिए धन्यवाद। ओके, टाटा टा, बाय बाय।